Hello friends, welcome to diploma with sonu. तो जैसा कि आज का टॉपिक ही है कि MCQ ऑफ सॉइल, जितना हम लोग फर्स्ट चैप्टर में पढ़ें सॉइल वाटर रिलेशनशिप के बारे में, उसमें से हम लोग लगभग थर्टीन क्वेश्चन को करेंगे जो कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा। तो आइए सबसे फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। If the voids of soil mass are full of air only the soil is termed as. अगर कोई सॉइल मास है उसमें सिर्फ जो वॉइड है वो फुल ऑफ एयर रहे तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे? एयर इंटेंट सॉइल या पार्शियली सैचुरेटेड सॉइल या ड्राई सॉइल या नन ऑफ द एबव। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ड्राई सॉइल। इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं। अब देखिए वैलिड रेंज फॉर एस, जो डिग्री ऑफ सैचुरेशन होता है एस से डिनोट करते हैं। The degree of saturation of soil in percentage is, percentage में तो उसका वैलिड रेंज क्या है? तो उसका वैलिड रेंज जो होता है जीरो से लेके हंड्रेड के बीच में होता है, जो कि जीरो एस और हंड्रेड के बीच में लाई करता है। ये वाला डी ऑप्शन सही है। अब देखिए थ्री नंबर क्वेश्चन है, इसमें न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चन है। A soil has bulk density of 22 kilonewton per meter cube and water content 10%. The dry density of soil in kilonewton is. Dry density निकालना है यानी गामा डी का वैल्यू निकालना है। तो गामा डी इजकल टू क्या होता है याद करिए, हम आपको वहाँ पे स्क्रीनशॉट लेने के लिए बोले थे और फॉर्मूला नोट करने के लिए बोले थे। तो देखिए गामा डी इजकल टू होता है gamma divided by one plus W. तो इसमें आप जब वैल्यू पुट करिएगा तो इसका आंसर आपका आ जाएगा gamma D equal to gamma divided by one plus W. और डब्ल्यू जो वाटर कंटेंट का यहाँ मान रखिएगा तो टेन परसेंट है, तो इसको जीरो पॉइंट वन जीरो कर दीजिएगा तो one plus zero point one zero नीचे हो जाएगा, तो वन पॉइंट वन जीरो नीचे में चला जाएगा, ऊपर में ट्वेंटी टू रहेगा, तो आपका आंसर आ जाएगा ट्वेंटी पॉइंट जीरो। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है बी ऑप्शन, जो कि ट्वेंटी पॉइंट जीरो। फॉर्मूला बता दिए हैं gamma D equal to gamma divided by one plus W. अब देखिए gravel and sand belongs to the following category of soils. Gravel and sand जो है ये किस कैटेगरी ऑफ सॉइल से यहाँ से रिकलेक्ट होता है या कनेक्ट होता है, कुछ भी बोलिए। तो यहाँ पे एलुवियल, कोहेसिव, एक्सपेंसिव या मैरीन। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है एलुवियल सॉइल के नाम से जाना जाता है ग्रेवल और सैंड को, फर्स्ट में ही बोला गया था। अब देखिए water content of soil can be, water content जो होता है तो सॉइल का कितना हो सकता है, be less than hundred ten, be less than zero percent, be greater than hundred percent, never be greater than hundred percent या take values only from zero percent to hundred percent. इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो करेक्ट ऑप्शन होगा यहाँ पे be greater than ten percent. B option correct है, be greater than ten percent, ten percent से भी ज़्यादा हो सकता है, be greater than ten percent. The void ratio for saturated soil is equal to Fill in the blanks of water content and specific gravity of solids solids. तो देखिए वॉइड रेशियो जो होता है सैचुरेटेड सॉइल के लिए तो कितना हो सकता है वाटर कंटेंट का, चाहे तो प्रोडक्ट हो सकता है, product of water content and specific gravity. Water content और स्पेसिफिक ग्रेविटी का ये प्रोडक्ट हो सकता है वॉइड रेशियो। ये फॉर्मूला में ही मैं बता चुका हूँ। अब देखिए density index of for a natural soil is used to express. Density index का इस्तेमाल किया जाता है नेचुरल सॉइल को किस लिए एक्सप्रेस करने में, तो होता है रिलेटिव कॉम्पैक्टनेस को दिखाने के लिए डेंसिटी इंडेक्स का इस्तेमाल किया जाता है। एट नंबर क्वेश्चन है specific gravity of soil is. Specific gravity of soil क्या होता है? Same for clays and sands determined by hydrometer, या लेस देन टू और मॉस्ट सॉइल, या more than two point five for moist soil. तो देखिए more than two point five for moist soil होता है ये स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ सॉइल। अब देखिए soil transported by wind, wind के द्वारा जो सॉइल ट्रांसपोर्ट किया जाता है उसको क्या कहा जाता है? एओलिन, एलुवियल या मैरीन या लैकोस्ट्रीम। तो हम देखिए वहाँ पे आपको एक चीज़ टैली करके बताए थे कि जो एयर से कनेक्ट होता है उसको एओलिन, तो जो विंड के द्वारा होता है उसको एओलिन बोला जाता है। जैसे बोला जाएगा लेक के द्वारा तो लैकोस्ट्रीन, और यहाँ सी के द्वारा तो मैरीन, एलुवियल मतलब जो सैंड पार्टिकल्स के टूटने से बनता है। तो इस ऑप्शन में जो सॉइल ट्रांसपोर्टेड बाय विंड, इसमें आपका ये ऑप्शन सही है, एओलिन सॉइल। अब देखिए if void ratio is zero point six seven, water content is zero point one eight eight, specific gravity is two point six eight, the degree of saturation of soil is. तो डिग्री ऑफ सैचुरेशन के लिए क्या फार्मूला होता है? देखिए डिग्री ऑफ सैचुरेशन एस का वैल्यू निकालना है तो एस वाला फार्मूला में जाके चेक कीजिए। तो ए सी बराबर देखिए एक ए सी बराबर बताया हुआ है, एस ई बराबर होता है W into G, W into G. इस फार्मूला में जब आप वैल्यू पुट करिएगा S equal to W into G, तो एस का वैल्यू हमको निकालना है, ई का वैल्यू वॉइड रेशियो देखिए जीरो पॉइंट सिक्स सेवन दिया हुआ है। अब देखिए स्पेसिफिक ग्रेविटी यानी जी का वैल्यू यहाँ पे दे दिया आपको टू पॉइंट सिक्स एट और डब्ल्यू का वैल्यू यहाँ दिया है one point eight zero point eight one eight eight. अब देखिए तो तीन चीज़ हमको मालूम है, एस पूछ रहा है निकल जाएगा, डिग्री ऑफ सैचुरेशन निकल जाएगा। इसका जो करेक्ट ऑप्शन आपको यहाँ पे है, करेक्ट ऑप्शन बता देता हूँ, सेवेंटी फाइव परसेंट इसका करेक्ट ऑप्शन रहेगा। आप वैल्यू पुट करके आंसर निकाल लीजिएगा, आंसर आ जाएगा। अब देखिए, if the degree of saturation of soil is given by sixty seven point eight nine percent, अगर डिग्री ऑफ सैचुरेशन जो है वो दिया गया है sixty seven point eight nine percent, which is the percentage of air content, इनमें से कौन सा होगा परसेंटेज ऑफ एयर कंटेंट। तो देखिए परसेंटेज ऑफ एयर कंटेंट निकालने के लिए क्या फार्मूला है, तो ये एक फार्मूला होता है S is equal to one minus N A, S is equal to one minus अगर एन ए करें या N A is equal to होता है वन माइनस एस, दोनों बात सेम ही है, ठीक है। S is equal to one minus N A, formula में चेक कर लीजिएगा, यही फार्मूला रहता है। यहाँ पे दे दिया होगा आपका N A is equal to one minus S, ठीक है। तो एस का आप उधर लेके जाइए, एन ए को इधर लेके आइए, तो S is equal to one minus N A, ये फॉर्मूला आ जाएगा। तो S is equal to one minus N A, one और माइनस एन ए, और डिग्री ऑफ सैचुरेशन जैसे हमको निकालना क्या है, तो एयर कंटेंट निकालना है, यानी एन ए के वैल्यू निकालना है, तो वन माइनस एस कर दीजिए। वन माइनस एस जब आप करिएगा तो एस का वैल्यू यहाँ पे डिग्री ऑफ सैचुरेशन जो कि है zero point six seven पर sixty seven point eight nine percent, ये वैल्यू पुट करके आपका आंसर आ जाएगा जो कि होगा thirty two point one one. जो परसेंटेज में पुट यहाँ दिया गया है, तो जब हम वैल्यू पुट करेंगे तो पॉइंट और दो अंक आगे जाएगा तो zero point six seven eight nine put होगा। जब ये वन में से आप घटाइएगा तो कैसियो में देख लीजिएगा thirty two point one one आपका यहाँ पे देखिए कि और भी बता देता हूँ अच्छे से। तो जैसा कि बात बोल रहे थे, तो जैसा कि मैं बात बोल रहा था कि वन में से जब आप माइनस करिएगा तो पॉइंट का वैल्यू पुट करके तो zero point three two one one आएगा। कैसियो में वैल्यू पुट करिएगा, वहाँ से मैं बता देता हूँ। वन माइनस अब जब इसको भी पॉइंट दो अंक आगे जाएगा तो zero point six seven eight nine यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे, तब आपका आएगा thirty two point zero point three two आएगा, zero point three two one one. अब इसको जब परसेंटेज में आप चेंज करिएगा तो फिर हंड्रेड से गुना करना होगा तो thirty two point one one percentage में आपका आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे परसेंटेज ऑफ एयर कंटेंट कितना हो जाएगा आपका, तो thirty two point one one, C option correct हो जाएगा, ठीक है। अब ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, which of the following is responsible for the formation of residual soil. Residual soil देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन यहाँ पे छुप गया है जो कि नन ऑफ these है, डी ऑप्शन नन है, कोई भी नहीं, इनमें से आप चुन सकते हैं, ठीक है, नन। तो ये ग्लेशियर है या वाटर है या विंड, किन के द्वारा रेसिड्यूअल सॉइल होता है या नन ऑफ द एबव, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो नन ऑफ द एबव है। रेसिड्यूअल सॉइल ग्लेशियर के द्वारा भी नहीं होता है, न वाटर से न विंड से। अब थर्टीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं जो कि लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का। Void ratio of a soil is zero point nine, its porosity shall be. देखिए वॉइड रेशियो दे दिया है, वॉइड रेशियो कितना दिया है? जीरो पॉइंट नाइन। तो उसका पोरोसिटी कितना होगा? वॉइड रेशियो मतलब क्या, ई का वैल्यू हमको दे दिया जीरो पॉइंट नाइन। अब इसको मैं हमको पूछ रहा कि पोरोसिटी का वैल्यू क्या होगा, एन is equal to क्या होगा, ये हमसे पूछ रहा है। तो एन is equal to देखिए एक फार्मूला क्या होता है, N is equal to E divided by one plus E, ये फार्मूला होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ई का वैल्यू हमको पता है zero point nine, zero point nine value put करेंगे, एन का वैल्यू आ जाएगा जो कि जीरो पॉइंट फोर सेवन होगा, ठीक है। तो बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है zero point four seven. So thank you all. अभी थर्टीन क्वेश्चन ही हम लोग यहाँ पे एंड करेंगे। अब इसके अगले लेक्चर में हम लोग आगे का जो भी टॉपिक होगा उसको पढ़ेंगे, और जो भी आगे का टॉपिक हम लोग स्टार्ट करेंगे उसके बाद, इसके बाद जब हम लोग नेक्स्ट जब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे तो उसमें हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को रिलेट करेंगे और भी टॉपिक से, ताकि और भी अच्छे से टॉपिक पूरे अच्छे से तरह से क्लियर हो जाए। So thank you all and please do like share and subscribe diploma with sonu.